Welcome friend, आपके ही अपने YouTube channel DREAMCRICKGURU में आज हम बात करने वाले हैं जो मुकाबला होने वाला है GRD और LSH के बीच में, इसके बारे में डिटेल से इस मुकाबले के बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो लेकिन दोस्तों यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन प्रेस कर देना है, जिससे हमारे लेटेस्ट वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पर सबसे पहले वेन्यू के बारे में। वेन्यू के बारे में यदि बात की जाए, लास्ट के जो चार मुकाबले खेले गए इस वेन्यू पर, इसके बारे में तो यहाँ पर एवरेज निकल कर आया है चौहत्तर रन। और यहाँ पर दोस्तों यदि बात की जाए तो पहले बैटिंग करने वाली टीम ने तीन बार और सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने मात्र एक बार मुकाबला जीते हैं, जो खेले गए लास्ट के चार मुकाबले हैं उनमें। और एक दोस्तों कम से कम 45 विकेट इन चार मुकाबलों में गिरे हैं। आपने ध्यान दिया होगा कि यहाँ पर लगभग इकसठ परसेंट विकेट पेस बॉलर ने लिए और मात्र उनतालीस परसेंट विकेट स्पिनर ने लिए। मतलब एक मैच में एवरेज दस विकेट गिरते हैं, पांच पांच विकेट लगभग एक इनिंग्स में गिरते हैं। तो इससे सिद्ध होता है कि दोस्तों हम बॉलरों को भी अवॉइड नहीं कर सकते। चलिए बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर पिच रिपोर्ट के बारे में। पिच रिपोर्ट आप यहाँ पर देख सकते हो, बल्लेबाजी के लिए अच्छी विकेट है। और दोस्तों यदि ओवरऑल बात की जाए तो यहाँ पर 98 रन यहाँ पर एवरेज स्कोर है, लेकिन अभी टीमें इतना अच्छी बल्लेबाजी नहीं कर रही, तो यहाँ पर लगभग 70 के आसपास और 80 के आसपास स्कोर देखने के लिए आपके लिए मिल जाएगा। तो चलिए बात करते हैं दोनों ही टीमों की हेड टू हेड मुकाबले के बारे में। आप यहाँ पर देख सकते हो दोनों ही टीमों के बीच चार मुकाबले खेले गए, इनमें GRD ने दो मुकाबले और LSH ने एक मुकाबला विन किया है। और एक मैच ऐसा रहा था जिसका कोई रिजल्ट नहीं निकला है दोस्तों। तो मतलब यहाँ पर GRD का दोस्तों थोड़ा सा पड़ला भारी है। हालांकि लास्ट मुकाबले में GRD बिल्कुल एक्सपोज हो गई थी और LSH बहुत शानदार खेलकर आ रही है। तो आप यहाँ पर GRD का देख सकते हो दोस्तों, आसिफ हुपर ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे सैम ब्राउन के साथ। ब्राउन ने भी दोस्तों कुछ नहीं किया, हुपर ने एक विकेट भी चटकाया, उसके साथ में पांच रन भी इन्होंने बनाए। उसके अलावा आप देख सकते हो यहाँ पर नेड है, नंबर तीन पर बल्लेबाजी करने के लिए आएंगे, खाता ए भी नहीं खोल पाए। केविन गेंदबाजी और बल्लेबाजी दोनों करेंगे। केविन अब्राहम आप देख सकते हो यहाँ पर जीरो रन और एक विकेट। दोस्तों तो जो टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज हैं इन दोनों को नोट करिएगा आप, क्या आसिफ हुपर को और केविन अब्राहम को आप नोट करिएगा, क्योंकि ये बल्लेबाजी के साथ साथ गेंदबाजी भी कर कर दे रहे हैं। उसके अलावा हैरी हैं, इन्होंने उनतीस रन बनाए दोस्तों अपनी टीम की ओर से, हाईएस्ट रन गेटर ये रहे थे। रिचर्ड रिचर्ड्स हैं दोस्तों, एक विकेट इन्होंने चटकाया, ग्रांट ने मात्र एक रन बनाए। ओवर्ड मैकॉय आपके लिए खेलते हुए नजर आ सकते हैं दोस्तों। यदि अवार्ड मैक अवार्ड मैकॉय खेलेंगे तो आपके लिए उसके बारे में अपडेट हमारे Telegram channel पर मिल जाएगी, तो प्लीज़ आप टेलीग्राम से जुड़ जाएगी, टेलीग्राम की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। क्योंकि आफ्टर टॉस मेरे पास जो भी इन्फॉर्मेशन आती है मैं हमारे Telegram channel पर ही प्रोवाइड कराता हूं, चाहे फाइनल टीम हो या फाइनल कैप्टन वाइस कैप्टन है, वो सभी आपके लिए टेलीग्राम पर ही मिलती हैं। तो प्लीज़ आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लें, लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उसके अलावा आप देख सकते हो नंबर नौ पर रेजिन ब्राउन है, नंबर दस पर दोस्तों बैक्सियर ब्राउन है और नंबर ग्यारह पर वर्मन है, वर्मन को एक विकेट जरूर मिला था दोस्तों, लेकिन इनको किसी को विकेट नहीं मिला। तो चलिए बात करें दोस्तों यहाँ पर LSH की संभावित 11 के बारे में। तो आपके लिए मॉलनी ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे ब्राउन के साथ। दोस्तों आप यहाँ देख सकते हो मॉलनी ने शानदार 19 रन बनाए, भाई ब्राउन ने, डीन ब्राउन ने आपके लिए ब्राउन ने रन बनाकर दिए 13। वहीं डेलॉन डगलस ने 11 रन के साथ 2 विकेट भी इन्होंने चटकाए। तो इंपोर्टेंट प्लेयर के रूप में इन्हें नोट करिएगा। डगलस को आप as a captain vice captain try कर सकते हो। केन की और दोस्तों यहाँ से लेसमैन की बैटिंग नहीं आई और दोस्तों इनकी भी बैटिंग नहीं आई। स्टेपलैन को एक विकेट मिला, भाई हैरी को दोस्तों कोई विकेट नहीं मिला। भाई स्ट्रॉ के बारे में बात करें तो 3 विकेट इन्हें मिले। दोस्तों इन्हें भी आप नोट कर सकते हो। ऑथोनो लुइस एक विकेट इन्हें मिला था, हालांकि इन्हें प्रमोट किया जा सकता है बल्लेबाजी ऑर्डर में दोस्तों, और आपके लिए एक इंपोर्टेंट प्लेयर ये हो सकते हैं। बल्लेबाजी अब अच्छी कर लेते हैं। ओजस मैथ्यू को 2 विकेट यहाँ पर मिले थे। तो इनकी टीम की ओर से दोस्तों इंपोर्टेंट डगलस, स्ट्रॉ और दोस्तों यहाँ पर ओजस मैथ्यू ये कुछ प्लेयर निकल कर आते हैं। और सामने वाली टीम की ओर से मैंने आपके लिए बताई दिया था आसिफ हूपर हैं, अब्राहम, केविन अब्राहम है दोस्तों, ए रिचर्ड रिचर्ड्स हैं, तो एक कुछ इनकी टीम की ओर से निकल कर आती हैं। तो चलिए तैयार कर लेते हैं हमारी Dream11 की टीम। तो सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपने यदि अभी तक हमारे चैनल पर नए हो और वीडियो को लाइक नहीं किया और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा दोस्तों, ये दोनों काम आप जरूर कर लें। यहाँ पर लेचमैन के बारे में बात करें तो लेचमैन आपके लिए खेलते हुए नजर आ जाएंगे टॉप ऑर्डर में, लगभग 4 से 5 नंबर पर बल्लेबाजी करेंगे। उसके अलावा हैरी 5 नंबर पर लास्ट मैच में बल्लेबाजी की थी और 29 रन का स्कोर भी इन्होंने किया था। उसके अलावा एस ब्राउन है, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, जो कि आपके लिए ब्राउन ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे और 13 रन इन्होंने बनाए थे। तो यहाँ पर ब्राउन को मैं अपनी टीम में ट्राई करने वाला हूँ। भले ही परसेंटेज में लोगों ने इन्हें कम लिया हो, लेकिन दोस्तों आप परसेंटेज के बारे में मत जाइएगा, क्योंकि लोगों को इनके बारे में नॉलेज नहीं है। जी हाँ दोस्तों, आपको नॉलेज है तो आप फुल नॉलेज से टीम अपनी पिक करिएगा। यदि आपने वीडियो पूरी देख ली तो हारने का आपके लिए कोई मतलब नहीं है, क्योंकि इतने डीपली मैं आपके लिए डिस्क्राइब करता हूं हर एक प्लेयर के बारे में। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पर बल्लेबाजी सेक्शन के बारे में। बल्लेबाजी सेक्शन के बारे में बात करें, डीन डगलस को अपनी टीम में ट्राई करूंगा। लास्ट मैच में आपने इनका परफॉर्मेंस भी देखा होगा दोस्तों, और फर्स्ट डाउन पर लगभग ये बल्लेबाजी करेंगे। नेट एक शानदार बल्लेबाज है, ग्रैंड लीग के लिए आपके लिए अच्छी चॉइस हो जाती है। यदि आप इन्हें ग्रैंड लीग की टीम में अपनी में ट्राई करना चाहते हो तो बिल्कुल कर सकते हो, वो डिसीजन आप पर है। और as a captain vice captain भी आप इन्हें ट्राई करिएगा। जी हाँ दोस्तों, as a captain vice captain भी ट्राई करिएगा। उसके अलावा मॉलनी को ट्राई करूंगा और दोस्तों मैं यहाँ रिचर्ड रिचर्ड्स को अपनी टीम में ट्राई करने वाला हूँ, क्योंकि ये गेंदबाजी भी कर कर देंगे। यदि दोस्तों बल्लेबाजी, इनकी बल्लेबाजी आती है और आपके लिए थोड़ा ही बहुत स्कोर कर देते हैं और गेंदबाजी तो 2 ओवर पूरी करेंगे, तो आपके लिए एक गेम चेंजर प्लेयर हो सकती हैं। यदि आप इन्हें नहीं लेना चाहते और रिस्क नहीं लेना चाहते तो नेट को आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। मैं फिलहाल की स्थिति में इन्हें ही अपनी टीम में ट्राई करूंगा। उसके अलावा आपके पास केन है, ऑप्शन है, और दोस्तों आपके पास यहाँ यहाँ पर ऑप्शन अवेलेबल है ब्राउन। एक कुछ आपके लिए ऑप्शन है, आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो रोटेशन के साथ, लेकिन स्मॉल लीग की टीम में आपके लिए मैं यहाँ पर तैयार कर कर दे रहा हूं। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन की। लेकिन दोस्तों उससे पहले मैं आपके लिए एक बात बता देना चाहता हूं, आप यहाँ पर कैडेट इशू फेस करने वाले हो।
यदि आप क्रेडिट इशू फेस नहीं करना चाहते तो आप माई फैब इलेवन डाउनलोड कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। डाउनलोड कर कर आपके लिए राज वन टू थ्री कोड डालना है, इससे हमारी तरफ से आपके लिए पचास रुपए का कैश बोनस आ जाएगा। बहुत शानदार एप्लीकेशन है, आप एक बार जरूर ट्राई कर कर देखिएगा। लो एंट्री फीस, एक से दो मिनट में बैंक विड्रॉ दोस्तों, उसके अलावा लो कंपटीशन, और दोस्तों आपके लिए इससे कम एंट्री फीस तो कोई चार्ज करता ही नहीं है जैसा कि आपको पता है, और 100% कैश बोनस यूजेबल लीग भी आपके लिए हमने प्रोवाइड कराई है। तो आप एक बार जरूर से ट्राई कर कर देखिएगा दोस्तों, लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और फर्स्ट टाइम आप जितना भी डिपॉजिट करोगे, यदि आप 100 करते हो तो हमारी तरफ से आपके लिए 200 मिलेंगे, यदि आप 200 करते हो तो हमारी तरफ से आपके लिए 400, यदि आप 400 करते हो तो हमारी तरफ से दोस्तों आपके लिए 800 रुपए दिए जाएंगे। तो ये एक बार जरूर ट्राई कर कर देखिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। डाउनलोड करके आपके लिए सिंपली राज वन टू थ्री कोड डालना है। ये लाभ आपके लिए तभी मिलेंगे जब आप राज वन टू थ्री कोड हमारा डालोगे। और दोस्तों इसकी टीम का फाइनल प्रीव्यू आपके लिए Telegram channel पर मिल जाएगा, तो प्लीज आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लें। चलिए बात करते हैं यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन के बारे में। तो यहाँ पर हार्बर को, इब्राहिम को, स्टेपन को मैं अपनी टीम में ट्राई करूंगा, और ओजस मैथ्यू, ओजस मैथ्यू को मैं एज अ बॉलर ही ट्राई कर रहा हूँ। दोस्तों बल्लेबाज तो मैं इन्हें ट्राई नहीं कर रहा, लेकिन गेंदबाजी इन्होंने शानदार की है। तो मैं यहाँ पर ओजस मैथ्यू को अपनी टीम में ट्राई कर रहा हूँ परफॉर्मेंस में। और दोस्तों आपके लिए सबके डिस्कस ऑलरेडी कर चुका हूं, यदि आप वीडियो लास्ट में स्किप कर कर आए हो तो वहां जाकर आप वीडियो जरूर देखें। बात करें बॉलिंग सेक्शन की, बॉलिंग सेक्शन में स्ट्रॉ को ट्राई करूंगा, हाईएस्ट विकेट टेकर है, अभी तक तीन विकेट इन्होंने अपने एक ही मुकाबले में निकाले हैं, तो ग्रैंड लीग के लिए अच्छी चॉइस हो जाती है as a captain vice captain. उसके अलावा ओथोनो लीज से आपके अच्छा ऑप्शन है, और दोस्तों यहाँ पर बर्मन, ये तीन आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है। इन तीन के अलावा यदि आप किसी को ट्राई करना चाहते हो तो आप ब्राउन को ट्राई कर सकते हो, या ड्राजल को ट्राई कर सकते हो, या हैरी को भी ट्राई कर सकते हो। हैरी भी आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन है। और यहाँ पर यदि आप ट्राई कर सकते हो और ब्राउन को, तो आप इन्हें भी ट्राई कर सकते हो। मैं यहाँ पर इन तीनों को फिलहाल की स्थिति में अपनी टीम में ट्राई करना चाहूंगा। आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी चेंजेस कर सकते हो, क्योंकि इन्फॉर्मेशन आपके पास पूरी है, तो आप अपने हिसाब से चेंजेस भी कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में। कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में आपके लिए मैं यहाँ पर तीन ऑप्शन अवेलेबल कराऊंगा। तो वो तीन ऑप्शन है मेरे दोस्तों, डीन डगलस, एक हूवर और दोस्तों एक स्ट्रॉ। ये तीन ऑप्शन मैं अभी आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए प्रोवाइड करा रहा हूं, आप इनमें अपना रोटेट कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, आप इनमें अपना रोटेट कर सकते हो कैप्टन वाइस कैप्टन। और final captain vice captain after toss आपके लिए Telegram channel पर मिल जाएंगे, तो प्लीज टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।